चली फ्रेंड, आज मैं एक बहुत ही यूनिक क्वेस्टन के साथ आया हूँ, जो कि आपसे किसी भी इंटर्वी के दरांज जेनरली पूछी लिया जाता है, तो आज का हमारा क्वेस्टन है कि यानि कि steam line में U-bends क्यों provide किया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में लोग detail से discuss करेंगे, तो देखें, आपको अपने plan में कभी न कभी देखें होंगे, कि जो हमारा main steam line होता है, उसमें आपको इस type का एक U-bends देखने को मिलता होगा, या अगर आपका boiler और turbine के बीच का जो distance है वो बहुत जादा होगा, तो आपको एक से जादा ये U-bends देखने को मिलेगा, तो ये जो U-bends है, एक certain distance पर लगाया जाता है, और ये क्यों लगाया जाता है, इसके बारे में इस वीडियो में लोग detail से discuss करेंगे, तो हमारे साथ बने रहिएगा, पूरे end तक वीड करते हैं, तो चलिए इस वीडियो को करते हैं, स्टार्ट, चलिए फ्रैंड, अभी हम लोग समझ लेते हैं, कि steam line में U-bends क्यों provide किया जाता है, तो दिखिए मैंने यहाँ पी बहुत ही सिंपल सा diagram बना रखा है, जो कि यह क्या है हमारा steam line है, और यहाँ पी क्या है हमारा U-b provide किया गया है, उसके बाद हमारा steam है, यहाँ से exit हो जाता है, मतलब यहाँ से steam travel करता है, और ऐसे move करके हमारा यहाँ से out हो जाता है, तो यह जो हमारा bend है, इसको लगाने का main purpose क्या है, direct हम लोग steam line को straight कर देंगे, तो क्या problem होगा, तो देखिए, सबसे पहला problem होता है, जैसा होता है, जब भी steam जो है, इस wall से, यानि कि internal wall से जब टकराएगा, तो क्या होगा, due to friction, steam जो है, अपना energy loss करता है, जिसकी वज़ा से steam का condensation हो जाता है, यानि कि steam जो है water में convert हो जाता है, तो बहुत ही कम amount में water में convert होता है, तो उस water को निकालना बहुत ही ज़्यादा जरूर यानि कि जो भी condensate है, उसको remove करने के लिए हम वो क्या करते हैं, U-bends provide करते हैं, तो जैसे ही हम वो यहाँ पे U-bends provide करेंगे, तो देखे क्या होगा, कि जो हमारा steam है और water है, वो क्या होगा हमारा इस part में आ जाएगा, तो जो steam होगा, यहाँ से जब यह उपर rising mode में आएग तो water हमारा कुछ इस part में हमारा collect हो जाता है, तो यहाँ से water को remove करने के लिए, जैसा कि आप जानते हैं, कि यहाँ पे हमारा क्या है, इस type से हम लोग यहाँ पे steam trap लगा देते हैं, तो यहाँ से trap की मदद से हमारा जो भी condensate है, वो remove हो जाता है, और इस तरह से हमारा steam है, य यहां से रिमूब कर देते हैं इस यूबेंड का सबसे पहला परपस हो गया कि जो भी स्टीम लाइन के अंदर कंडंसिट होगा उसको इसली रिमूब करने के लिए हम लोग इसका उप्यूब करते हैं तो आप देखें होंगे कि यह जो हमारा यूबेंड है एक डिस्टेंस के सब्सक्राइब लगाना परता है यानि कि अगर आप जो टरबाइन है में आप यहां पे U blade लगा देंगे फिर 25 से 30 मिटर पे यहां पर यहां पे to इसका मतलब यही होता है कि 25 के मिटर जब यहां से स्टीम suis ट्रेबल करे गा तो जो भी कंडंसेच होगा यहां से अम लोग कर लेंगे फिर यहां से जू लूप भी बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं एक्सपैंशन लूप भी बोलते हैं और इसका में परपस क्या होता है तो जैसा कि हम जानते हैं कि जब ही अगर हम लोग किसी मेटरियल को हीट अब करते हैं तो उसका लेंथ में चेंज होता है यानि कि जब हम लोग मेटरियल को होता है expansion होता है और जब उसको हम लोग कूल करेंगे तो उसका contraction होता है मान लीजिए कि इस pipeline में हम लोग steam को travel करवा रहे हैं यानि कि steam यहां पे enter करवा रहे हैं तो यह जो हमारा steam है इसका temperature के होता है बहुत ज्यादा higher होता है और initially में जब steam इसके अंदर travel नहीं कर रहा है तो यह क्या होगा हमारा atmospheric temperature के जितना इसका temperature होगा यानि कि जो metal temperature है वो कितना होगा 40 या 30 degree Celsius यहीं होगा लेकिन जब हम लोग steam इसके अंदर travel करवाएंगे तो इस metal का temperature हमारा steam temperature है उसके etwa percussion चला जाता है यानि कि म HOW लीजे कि हमारा steam temperature 500 degree Celsius है तो इसका भी temperature अपरोक्स 500 degree Celsius के करीब में चला जाता है तो जब हमारा metal का temperature increase होता है तो हम लोग जानते हैं कि žभी भी हम लोग metal को heat up करते हैं तो वो क्या होता है expand होता है पानला लिजे कि हमारे पास कोई rod है मैं यहाँ पर एक simple rod का एक ऐसे ही diagram बना दे रहूँ ठीक है और इस rod को हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ से heat प्रोवाइड कर रहे है यहाँ से क्या कर रहे हैं हम लोग heat कर रहे है तो जब आप इस rod को heat करेंगे तो यह जब हम लोग heat करते हैं तो क्या होता है वो expand होता है यानि कि जब इसका length आप देखेंगे तो कुछ समय बाद कितना हो जाएगा तो इसका थोड़ा न थोड़ा इसका length में change हो जाएगा यानि कि जब हम लोग इस rod को जब heat up करना start किये तो पहले हमारा temperature मतलब कि जो इसका length था वो इतना था लेकिन जब हम लोग इसको heat किये तो इसका length थोड़ा सा बढ़ गया यानि कि यहां से यहां तक इसका length increase हो गया तो इसको हम लोग बोलते हैं delta L यानि कि change in length ठीक है और यह हमारा length है वो कौन सा है तो original length है यानि कि LO मैं लिख देता हूं यानि कि original length तो यह जो हमारा change in length है वो किसके उपर depend करता है यानि कि हमारा ये length में increment होगा और माल जी कि हमारा जो rod है वो इतना बड़ा होगा तो इसका जो length है इसके according increment होगा ठीक है तो हमारा जो change in length होता है वो directly proportional होता है हमारा original length के पहला और दूसरा क्या होता है कि हम लोग इस material को कितना heat provide कर देते हैं जैसे कि माल जी कि हमारा यहां पर जो हम लोग heat दे रहे 55 degrees celsius दे रहे तो इसके अंदर कितना है मतलब की length में change होगा अगर आप 50 degrees celsius के और इस rod को गरम करेंगे तो इसके अंदर कितना change होगा बहुती कम होगा लेकिन अगर आप इसको 100 degree celsius देंगे तो पचासी से तो जादा ही difference होगा ठीक है अगर आप यहाँ पे 500 डिगरी सेलसियस सी इसको हीट कर रहे है तो इसका जो लेंथ है वो और ज्यादा एक्सपैंड होगा और भी ज्यादा बड़ेगा तो इस तरह से हमारा यह जो चेंज इन लेंथ है यानि कि डेल्टा एल है वो डिरेकली पॉर्पोस्नल होता है हम हमारा टैंप्रेचर का तो यह टैंप्रेचर की हुआता है कि पहले हमारा मेटल का टैंप्रेचर कि टना है और कितना टमप्रेचर तक इसको की मौलते हैं तैंप्रेचर डिफरेंज यानि कि T2 माइनस T1 इसको मैं लिख दिया हूँ टेट घ commission तो इस तरह से आप तो temperature difference, delta T में लिख दिया हूँ, जब हम लोग इस proportionality को हटाएंगे, तो यहाँ पे कोई ना कोई constant आ जाता है, तो यहाँ पे हमारा change in length equal to क्या हो जाएगा, तो यह हमारा proportionality हटेगा, तो यहाँ पे कोई ना कोई coefficient आ जाता है, तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं, क्या तो alpha into original length into delta T, यानि कि हमारा यहाँ पे एक बहुत ही simple formula बन के आ जाता है, कि change in length, यानि कि अगर आपको यह पता करना है, कि हम लोग अगर किसी pipeline के अंदर stream travel करवाते हैं, जिसकी वज़ा से हमारा pipe का जो temperature है, वो increase हो जाता है, तो उसमें कितना length का increment होगा, यानि कि हमारा thermally expansion कितन होगा, उसको calculate करने का हमारा जो formula है, वो कुछ इस type से बन के आ जाता है, यानि कि change in length, यानि कि हम लोग कितना temperature दे रहे हैं, उसकी बज़ा से हमारा change in length कितना होगा, उसको कैसे calculate के जाता है, तो alpha original length into हमारा delta T, इसका formula होता है, और यह जो alpha है, आपको जो दीख रहा है, यह expansion, thermal linear expansion होता है, और यह जो होता है, अलफा का value हर एक material के लिए अलग-अलग होता है, जैसे कि अगर आपका यह जो material है, वो carbon steel का होगा, तो carbon steel के लिए linear expansion का value है, वो कितना होता है, तो उसका value होता है, 11 से ले करके 16.5 into 10 to the power minus 6, per Kelvin होता है, यानि कि 11 से ले करके 16.5 तक के बीच में factor होगा, और into 10 to the power 6 कर दीजे, per Kelvin होता है, वैसे ही अगर हमारा यह carbon steel के लिए है, वैसे ही हमारा alloy steel होगा, तो उसके लिए हमारा जो यह factor होता है, वो कितना होता है, तो 9 से ले करके, हमारा 15 into 10 to the power minus 6 per Kelvin होता है, ठीक है, तो यह क्या होगे हमारा linear thermal expansion का value होता है, तो चलिए अभी हम लोग एक छोटा सा example के मदद से हम लोग समझते हैं कि हमारा, यह जो हमारा pipeline है, माल लिजे कि हमारा किसका बना है, alloy steel का बना है, alloy steel से ही मेली बना रहता है, अगर high temperature होता है, जहां भी 400 degree Celsius से उपर का, हमारा steam का temperature रखत है, तो माल लिजे कि हमारा initial में जो इस pipeline का temperature है, यानि किuesto कि TI है, initial में हमारा कितना है, तो 40 degree Celsius हम लोग मान के चलता से हैं, यानि कि याह एमारा ambient temperature पे हमारा लेंथ है हम लोग 30 मेटर पर माल लिजए कि हम लोग इस यू बेंड को लगाते हैं तो हमारा ओरिजनल लेंथ कितना हो गया 30 मीटर हो गया ठीक है तो अब हम देखेंगे कि हमारा जो इतना मीटर पर इतना टंप्रेचर डिफेरेंस की बज़ा से हमारा कितना मेटेरियल के कैसे करते हैं तो उसको कैल्कुलेट करने का हमारा फ़र्मूला यही है तो आप क्या करतेंगे डका लिख दिजिए और इनटु क्या करते है अल्फा का कितना है तो 9 से ले करके 15 के बीच आप ले सकते हैं तो इस्टेंडर आप मालेजे कितना मालेजे 10 मालेजे ठीक है 10 इंटू 10 to the power minus 6 into original length कितना है तो 30 meter आप ले रहे हैं ठीक है और इंटू क्या कर देंगे आपका temperature difference यानि कि 480 minus 40 ठीक है जब हम लोग इसको solve करेंगे तो हमारा value कितना आएगा तो देखिए यह जो हमारा 10 into 10 to the power minus 6 है इसका मतलब क्या होता है यानि कि जो हमारा thermal linear expansion है इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है कि 8 degree Celsius अगर हम लोग metal का temperature बढ़ाते हैं तो हमारा जो metal है वो कितना expand होगा 1 degree Celsius में अगर हम लोग इस metal का temperature 1 degree Celsius बढ़ाते हैं तो इसका metal कितना expand होगा तो अगर माली यह 9 into 10 to the power 6 है minus 6 है इसका मतलब क्या हो गया कि 0.000 यानि कि 0.5 times 09 इसका मतलब यह हो गया न कि अगर हम लोग 1 degree Celsius बढ़ा रहे हैं तो इसके according 0.5 times 09 यानि कि इतना मीटर उसका लेंथ में क्या होगा चेंज होगा तो बहुत कम होता है तो अगर हमारा 30 मीटर लेंथ है इस स्टीम लाइन का और इतना हम लोग temperature difference कर रहे हैं हम लोग 1 degree Celsius का इतना हो गया तो इस जितना भी हमारा temperature difference हो गया उतना के लिए कितना होगा यह पर मीटर में हमारा पर मीटर का होता है तो हमारा 30 मीटर में कितना होगा तो जब आप इसको सल्ब करेंगे तो आपको निकल गया जाएगा तो 400C-40 हो जाएगा इनटू 30 यह वाला और इनटू 10 कर लिजे और डिवाइड में क्या करते ना है 10 to the power 6 तो 123456 यानि कि कितना वैलू जाएगा तो 013 यह किसमे हो जाएगा तो यह हमारा वैलू हो जाएगा मीटर में यानि कि इवरी हमारा 30 मीटर में अगर हमारा इतना टेंपरेटर डिफेरैंस होगा तो मानीजिए कि ये जव अमारा पाइपलाइन है वह फो रहेगा एकदम पूरा रहेगा अगर हम लोग इस स्टीम लाइन को एकदम रखते हैं तो यह जो हमारा चेंज लेंथ हुआ है यानि कि हमारा टेंपरेचर डिफरेंस की बज़ा से जो हमारा चेंज लेंथ हुआ है यहांब वह एकस्पेंशन बेंगा तो क्या करेंगा इंटर्म में चेंज आ रहा है उसको अगर पर हम लोग मतलब कहीं नहीं रास्ता नहीं देंगे तो क्या होगा वह बेंड हो जाएगा कहीं से फेलियर हो सकता है तो इस चीज को एवाइड करने के लिए हम लोग जब यू बेंड लगा देते हैं तो मालेजिए कि जब हमारा यहां तक लेंद में हमारा 0.13 यह जो फाइपलिन है वोगा थोड़ा सा इधर चला जाका या तो यह सել्सेंट लूप का करना काम करता है जो भी थरमले मेंगा उसको एस और यह आपर आपकर लेता है तो ये इसका main दो purpose है और ये हम लोग thermal expansion जो है वो कितना होगा उसको निकालने के लिए हम लोग का जो formula है वो क्योंच इस तरह से है ये हमारा carbon steel का जो factor है और ये हमारा alloy steel का factor है तो ये हुआ all about उमीद करता हूँ आपको समझ में आगे होगा कि steam line के अंदर हमारा ये u band क्यों लगाया जाता है अगर मेरा वीडियो आप लोग का अच्छा लगा informative लगा तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे अगर मेरे चैनल पाप आंड डिसकसन में नहा है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे तो चलिए friends thank you, thank you so much